Hello friends, मैं हूं doctor Supriya and welcome to my channel. तो आज हम ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि सुनने में लगता है कि बहुत ही छोटा है, but no, it's a very important topic and आजकल काफ़ी ज़्यादा बच्चे वो फेस कर रहे हैं, that is constipation. और constipation के बारे में हम यूजुअली उतना ज़्यादा डिस्कस भी नहीं करते हैं, so let's discuss about that. तो अगर आपका बेबी बिलो 6 मंथ्स है, बट कभी कभी जैसे कुछ बच्चों में रहता है, स्पेशली न्यू बॉर्न्स में, वो 5 दिन में भी पॉटी करते हैं, that is normal, but वो हम अभी बात नहीं कर रहे हैं। We are talking about constipation. Means अगर आपका बच्चा पॉटी करते में बहुत ही ज़्यादा रोता है या बहुत ही ज़्यादा उसको सीवियर पेन होता है, डिस्कम्फर्ट होता है, कभी कभी ब्लड भी आ जाता है, बहुत ही ज़्यादा गैस पास होती है, और इसके कारण कभी बच्चे क्या करते हैं, खाना भी छोड़ देते हैं, तो that means constipation. New borns में जो रहता है 4-5 दिन में कभी किया और कंफर्टेबली किया, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो वो नॉर्मल है, उसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि बिलो 6 मंथ्स आप क्या कर सकते हैं एंड अबव 6 मंथ्स आप क्या कर सकते हैं। तो बिलो 6 मंथ्स में क्योंकि आपके पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, तो मेन क्योंकि आप ब्रेस्ट मिल्क पे है बेबी, तो अगर मदर इन केस कुछ ऐसी चीज़ें ले रही है जो कि उसको constipation करा रहा है, लाइक मदर मैदा के आइटम्स या कुछ ऐसा ले रही है, तो मदर को स्टॉप कर दे। और फिर भी अगर बेबी को constipation हो रहा है तो उसके बाद आप बेबी के एक बार टमी मसाज कर सकते हैं एंड आप साइकिलिंग मूवमेंट्स कराइए बेबी का, जिससे कि बेबी थोड़ा एक्टिव रहेगा एंड उससे डाइजेशन थोड़ा अच्छा होगा। दिन में आप 4-5 बार थोड़े थोड़े टाइम के लिए साइकिलिंग मूवमेंट्स करा सकते हैं बेबी के। एंड उसके अलावा अगर इन केस आपका बेबी फार्मूला मिल्क पर भी है, तो कभी कभी रहता है कि किसी एक पर्टिकुलर ब्रांड से बेबी को प्रॉब्लम हो रही है, तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके फार्मूला मिल्क चेंज करा के देख सकते हैं। उसके बाद बेबी हो गया है, 6 मंथ्स का हो चुका है, तो उसके बाद 6 मंथ्स के बाद क्या है, आपको वीनिंग जो है बहुत ही स्लो शुरू करना है, क्योंकि बेबी का डाइजेस्टिव सिस्टम उतना अच्छे से डेवलप नहीं रहता है। तो अगर आप जैसे अचानक से काफ़ी सारा खाना खिला दिया या कुछ ऐसा खिला दिया जो कि इजीली डाइजेस्टेबल नहीं है, तो उससे भी हो सकता है। तो बहुत ही ग्रेजुअली वीनिंग जाती है, वीनिंग पर एक अलग वीडियो रहेगा। तो अबव 6 मंथ्स अब आप और क्या कर सकते हैं, एक तो जैसे ही बच्चा सो के उठता है तो सबसे पहले आप उसको गर्म पानी पिलाइए। तो जो भी है 6 मंथ्स के अबव भी हम पानी शुरू कर देते हैं, तो आप थोड़ा सा पानी उस टाइम दीजिए। बड़ा बच्चा है तो आप एक गिलास जितना भी पीता है उतना गर्म पानी दीजिए, वो रियली constipation के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। फिर उसके अलावा खाने में क्या देना है, फाइबर रिच फूड्स, जैसे कि lot of fruits and vegetables. तो फ्रूट्स में आप क्या दे सकते हैं, पपीता दे सकते हैं, सेब दे सकते हैं, ऑरेंज दीजिए, आम दीजिए, पियर्स दीजिए। ये इन सब में बहुत ही ज़्यादा फाइबर्स रहता है। और सब्जियों में आप क्या दे सकते हैं, एक तो बहुत ही ज़्यादा जो हरे पत्ते वाली सब्जियां हैं वो आप डेली खिलाइए, गोभी खिलाइए, और जो भी है स्वीट पोटैटो खिला सकते हैं, कुकुम्बर खिला सकते हैं क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा पानी रहता है। तो ये सारी सब्जियां खिलाइए। खाने के अलावा और आप क्या कर सकते हैं, रेजिन्स जो रहता है, किशमिश जो रहता है, बड़ा बच्चा है तो आप उसको वैसे ही दे सकते हैं, रात को भिगा दीजिए, सुबह दीजिए। अगर बहुत ही छोटा बच्चा है तो आप उसको किशमिश का पानी पिला सकते हैं। और डेट्स दीजिए खाने में, प्रून्स जो आते हैं, प्लम्स जो आते हैं वो सब दीजिए। और उसके अलावा लंच में या डिनर में जो है खिचड़ी दे सकते हैं, ओट्स, दलिया, होल ग्रेन्स दीजिए, ब्राउन राइस दीजिए इंस्टेड ऑफ वाइट राइस, क्योंकि जो वाइट राइस होता है वो कभी कभी constipation कराता है कुछ लोगों में, बट ब्राउन राइस जो रहता है वो डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा रहता है and that is easily digestible क्योंकि उसमें फाइबर्स ज़्यादा रहता है। और आप बच्चे के खाने में कर्ड इंक्लूड करिए, कर्ड प्रोबायोटिक्स रिच होता है, लस्सी इंक्लूड करिए और बटर मिल्क, ये सब इंक्लूड करिए। ये सबसे constipation में हेल्प मिलेगी। तो constipation में जो है आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा कि पानी जो है ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए बच्चे को, क्योंकि पानी के बिना जो है यूजुअली बच्चे पानी पीने में बहुत ही ज़्यादा परेशान करते हैं। तो आपको कैसे भी करके बच्चे को पानी पिलाते रहना। और आप बच्चे के खाने में दाल इंक्लूड करिए, अच्छा प्रोटीन का सोर्स है एंड इससे जो रहता है डाइजेशन भी अच्छा होगा। एंड बाकी बेरीज़ जो रहते हैं वो भी अच्छा रहता है, एप्रिकॉट्स दे सकते हैं, कैरेट दे सकते हैं, कोई भी सब्जियां फल जो भी है अच्छा से दीजिए। और फिर अब इसके बाद क्या है, आप क्या नहीं दे सकते हैं या फिर constipation को जो खाने की चीज़ें हैं जो बढ़ा देती हैं तो वो आपको थोड़ा सा अवॉइड करना है। तो वो क्या है, स्पेशली सबको पता है मैदा वाली चीज़ें, तो क्योंकि आजकल क्या रहता है केक में मैदा या फिर जो भी आप बाहर का खाना खा रहे हैं, पिज़्ज़ा बर्गर, उन सब में मैदा रहता है, तो वो सब अवॉइड करिए। जो बिस्किट खाते हैं, राइस खाते हैं, वाइट राइस, उससे भी constipation होता है। ब्रेड, वाइट ब्रेड जो रहती है या फिर बाकी आजकल बच्चे बेकरी के आइटम्स भी काफ़ी खाते हैं तो उससे भी बहुत constipation होता है। और जो है आलू से भी काफ़ी constipation होता है। तो रॉ बनाना, अगर पका हुआ बनाना दे रहे हैं तो उससे यूजुअली constipation नहीं रहता है क्योंकि वो फाइबर रिच होता है। But raw banana though it is fibre rich but थोड़ा सा डाइजेशन के लिए उतना ईज़िली नहीं होता है, तो उससे constipation रहता है कुछ बच्चों में। और चीज़ जो कि आजकल काफ़ी खानों में मदर्स वेट गेन के लिए मिलाते हैं, तो उससे भी constipation होता है। तो आप नोटिस करिए कि आपके बच्चे को constipation किस चीज़ से हो रहा है, तो आप वो चीज़ें अवॉइड करिए। और जैसे कुछ बच्चों में रहता है बनाना से constipation हो रहा है, तो आप नोटिस करिए कि हो रहा है या नहीं हो रहा है। एंड जूसेस अवॉइड करिए, क्योंकि जूसेस में जो रहता है फाइबर्स नहीं होता है। और कोशिश करिए कि बच्चा जो है फूड अच्छे से च्यू करे, तो अगर बच्चा अच्छे से च्यू करेगा तो फिर वो जो है इजीली डाइजेस्टेबल हो जाता है। और बच्चे को जितना एक्टिव रहेगा उतना अच्छा है, चाहे वो एक्सरसाइज करता है या फिर साइकिलिंग कर रहा है, दौड़ना, खेलना, कूदना, छोटा बच्चा है तो क्रॉलिंग, और ये जो भी है जितना एक्टिव रहेगा उतना अच्छा बात है। इसीलिए मैंने बोला बिलो 6 मंथ्स, क्योंकि यूजुअली उस टाइम तक बच्चे क्रॉल नहीं करते हैं, तो आप एक बार साइकिलिंग मूवमेंट्स करा सकते हैं बच्चों के। और जो है अगर बच्चे का कांस्टेंट पॉटी शेड्यूल है तो वो बहुत ही अच्छी बात है। उस टाइम से पहले आप थोड़ा सा पानी दे सकते हैं, गर्म पानी भी दे सकते हैं। अगर नहीं है तो छोटा बच्चा है तो कोई बात नहीं। सब तो था कि बच्चे को, क्योंकि आप क्या खिला रहे हैं क्या नहीं खिला रहे हैं या बच्चा कितना एक्टिव है उससे होता है। लेकिन इसके अलावा काफ़ी मेडिकल कंडीशंस भी रहती हैं जिसमें कि constipation हो सकता है, बच्चों को सीवियर constipation रहता है, लेकिन लाइक थायराइड प्रॉब्लम एंड काफ़ी कुछ और प्रॉब्लम्स भी रहती हैं। तो इन केस अगर आपके बच्चे को बहुत ही सीवियर प्रॉब्लम है और इन सब से ठीक नहीं हो रहा है तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। एंड स्पेशली अगर आपके घर में कोई किसी को थायराइड का प्रॉब्लम है एंड बच्चा ओवरवेट है तो भी होने के चांसेस हैं मेडिकल प्रॉब्लम्स, तो आप एक बार अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिए। फिर डॉक्टर मेडिसिन देंगे, टेस्ट करेंगे और जो भी है एडवाइस आप डॉक्टर की एडवाइस लीजिए। तो आप ये सब फॉलो करिए अपने बच्चे के लिए constipation अगर हो रहा है आपके बच्चे में। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, हेल्प किया, तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा and subscribe to my channel for further videos. Thank you.